जय हिंद इस वक्त सिवान से निकल कर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है मैं आपको बता दू की सुबह सुबह रईस खान के गाव हुई गोली बारी से एक व्यक्ति गंभी रूप से धायल हो गया वही स्थानिय लोगों ने तुरंट उसे सदर अस्पतार पहुँचाया जहां से डॉक्तरों ने रेफर कर दिया आपको बता दे कि ग्यासपुर के रहने वाले इजहार को अपराधियों ने गोली मारी है उनका कहना है कि मैं सुबह नमाज पढ़कर मस्सिद से घर जा रहा था तभी अपराधियों ने घर जाने के क्रम में मुझ पे गोलीों की बोचार कर दी आपको बता दे कि आए दिन सीवान में एक्षी घटना को अंजाम दिया जा रहा है लेकिन इस पर सीवान के प्रशाशन अभी तक कोई एक्षो नहीं लेती नजर आ रही है कि अस्थानी लोगों को कहाना है कि सीवान जो है अपराधियों के दिए सेफ जोन बनता जा रहा है तो तमाम ऐसे खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल इकन बटन को जरूर देवाले च्पन प्रोप्सियोंर आ हि करता है प्रोप। मैं प्र्युप थाप्स प्रोप्सियोंग आ आ झाल क्तुड़ों आ भोल कम ते लूड़ me parce जित कि खर स कर देक कर गहा है